अभी कस्टम में ऑक्शन लगा हुआ है अप्रॉक्स एक सौ बासठ कंटेनर का। एक सौ बासठ कंटेनर में आपके लिए क्या है और उसको क्यों आपको खरीदना चाहिए और क्या बेनिफिट होगा या किस माल को नहीं खरीदना चाहिए, क्या इसकी प्रोसेस है और लिस्ट आपको कैसे मिलेगा। और सबसे पहले तो सॉरी उनसे कि जो जिन्होंने पहले नंबर भेजा था और उनको अगर नंबर अगर नहीं मिला है लिस्ट, तो अब उनको मेरे तरफ से नंबर सेव हो गया होगा मेरे ऑफिस में और आपको लिस्ट मिलेगा आज से। और जो भी होगा, जो हम जो विश्लेषण डालेंगे ऑक्शन के ऊपर, वो सारी इंफॉर्मेशन आपको मिलेगा। और हमें खुशी हुई कि हमारे थ्रू बहुत सारे क्लाइंटों ने जुड़ा और बहुत सारे लोग कंटेनर ऑक्शन में खरीद रहे हैं। और बहुत सारे लोग इसकी आलोचना भी करते हैं कि नहीं ऑक्शन में तो कूड़ा मिलता है। तो आप पहले समझ लीजिए कि ऑक्शन में एज ए कूड़ा ही कंसीडर किया जाता है कि कोई भी माल जब ऑक्शन में आता है तो उसको ऑक्शन में आने के लिए बहुत टाइम लग जाता है। तो जब बहुत टाइम लग जाता है तो जो गवर्नमेंट है उसको एज ए कूड़ा ही कंसीडर करता है, लेकिन कूड़े का भी एक रेट होता है। आप समझिए मेरी बातों को कि अगर एक कोई स्क्रैप है, अगर कॉपर स्क्रैप है तो वो कूड़े में भी जाएगा तो उसका क्या रेट है, वो स्क्रैप का एक जो मेन रेट है वो रेट है ही। अब मान लीजिए जैसे बहुत सारे शूज के कंटेनर हैं, इसमें मैंने कुछ निकाला हुआ है जो एक सौ बासठ कंटेनर में जो कुछ जो जरूरी कंटेनर है मैंने उसकी लिस्ट बनाई है। अब जैसे वाइन है, तीन कंटेनर इसमें वाइन है, आप वाइन खरीद सकते हैं, लेकिन ये वाइन वही खरीद सकता है जिसके पास परमिशन होगा और जो वाइन का काम करता है, तो ये जाहिर सी बात है वही खरीद सकता है। एयर कंडीशनर है दो कंटेनर, ये आउटडोर और इंडोर यूनिट के साथ है। अगर आप चाहें, अगर आप एयर कंडीशनर का काम करते हैं तो माल विजिट करके माल देखें और माल खरीद सकते हैं। हाँ, और एक चीज और, ये ऑक्शन खुला हुआ है आज, कल और परसों, मतलब आप लास्ट इसको पंद्रह तारीख तक इस माल को देख सकते हैं और सोलह तारीख को आप इसकी बिडिंग लगा सकते हैं। तो देखिए, सबसे पहले माल खरीदने से पहले क्या स्ट्रेटेजी आपको अपनानी चाहिए कि आप माल देखिए, उसी प्रोडक्ट को देखिए जिस प्रोडक्ट में आप डील करते हैं। अगर मान लीजिए कि आप जैसे ऑक्शन देखने जाएंगे तो वहां पे क्या होगा कि जैसे कि मैंने बताया एक सौ बासठ कंटेनर खुले हुए मिलेंगे। आप क्या सोचोगे मैं ये भी खरीद लूं वो भी खरीद लूं, नहीं, ये इस स्ट्रेटेजी पे आप काम नहीं कर पाएंगे। आप जिस प्रोडक्ट में काम करते हैं उस प्रोडक्ट को आप खरीदिए, तभी आपको प्रॉफिट होगा। और तो आइए हम विशेष बात करते हैं कि क्या-क्या प्रोडक्ट है इस, इस वाले ऑक्शन में। उसके बाद में देखिए, सबसे बड़ा जो ओल्ड क्लोथ का ऑप्शन है ये, इसमें अप्रॉक्स तेईस कंटेनर है ओल्ड क्लोथ के, जो पानीपत सोनीपत के क्लाइंट आके खरीद के ले जाते हैं। अगर आप भी ओल्ड क्लोथ में डील करते हैं तो आप भी खरीद सकते हैं। इसके लिए एक नियम है कि आपको ये एक, एक रजिस्ट्रेशन कराना होगा, वो मैं आपको बता दूंगा क्या है। उसके बाद में टीवी का ट्यूब है, टीवी सीआरटी टीवी जो पहले हम लोग यूज करते थे कंप्यूटर वगैरह तो सीआरटी होता था, जो ऐसे मैं एक पिक्चर लगा देता हूं जो आपको समझ में आ जाएगा। टीवी, टीवी सीआरटी ट्यूब है, वो भी आप खरीद सकते हैं, एक कंटेनर है, मेरे क्लाइंट पहले कुछ इंपोर्ट करते थे। उसके बाद में रबड़ का रिसाइकल जो होता है वो रबड़ है जो टायरों में यूज होता है। उसके बाद में पुराने टायर हैं बहुत सारे, उसके बाद में कन्वेयर बेल्ट हैं। तो इन प्रोडक्टों को खरीदने के लिए आपको सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड का लाइसेंस होना चाहिए और ये मैंडेटरी है, तभी आप खरीद पाएंगे। उसके बाद में एक रबड़ का ही एक प्रोडक्ट है, विस्ट्रोल रबड़, ईडीएम एक फॉर्म है, बीटल रबड़ उसको बोलते हैं, तो वो इसको भी आप खरीद सकते हैं। इसके लिए आपको कोई रजिस्ट्रेशन, स्पेशल रजिस्ट्रेशन की रिक्वायरमेंट नहीं है। उसके बाद में एक कंटेनर में सोनी के स्पीकर हैं जो गाड़ियों में लगते हैं, इसको आप कंसीडर अगर, अगर आप स्पीकर ट्रेडर हैं, जैसे गाड़ी में, कार वगैरह में अगर आप स्पीकर लगाते हैं, उसका काम करते हैं, तो आप ये माल खरीद सकते हैं और आपको काफी किफायत में मिलेगा, क्योंकि गवर्नमेंट इसको एज ए स्क्रैप ही कंसीडर करता है। तो अब आप सोचिएगा कि जब कंटेनर स्क्रैप कंसीडर होगा तो बहुत ही सस्ता मिल जाएगा, तो ऐसा भी नहीं है कि आपको बहुत सस्ता मिल जाए। माल को जितना नॉलेज है, जितना आप माल को जज पाएंगे, आप उसी तक बिडिंग लगाएं कि आपको प्रॉफिट हो, उससे ज्यादा बिडिंग पे मत जाएं, क्योंकि बहुत से ऐसे नए लोग होते हैं जो कहीं से भी बिडिंग लगा देते हैं और उनको माल देखा नहीं, समझा नहीं और बिडिंग लगा दिए, फिर उनको लॉस दिखता है तो माल को छोड़ देते हैं। तो आप ऐसा ना करें, अगर आप ऐसा करेंगे तो आपकी जो, जो सदस्यता है एमएसटीसी के साथ वो रद्द कर दी जाएगी अगले छह महीने के लिए। तो इसी हिसाब से आप बिड लगाएं कि जो माल आप ले सके और जो आपको देखने में समझ आता है। उसके बाद में आयरन वायर का भी एक कंटेनर है, उस पर आप बिड लगा सकते हैं। वो अब आयरन वायर है, पुराना होके भी कितना पुराना होगा वो। उसके बाद में सीमेंट का ब्रिक है, बहुत सारा कंटेनर, अप्रोक्स बारह तेरह कंटेनर जो रोड बनाने में यूज होता है। जो कोई रोड का ठेकेदार है उसके लिए ये बहुत ही सोने पे सुहागा वाला रेट होगा जो कूड़े के दाम में उनको मिलेगा। उसके बाद में फर्नीचर के कम से कम बीसों कंटेनर है, जो देखिए सारा फर्नीचर जो 99% फर्नीचर है इसमें सारा चाइनीज है, और चाइनीज में कुछ रेडी टू यूज है और कुछ फर्नीचर के पार्ट्स है, जैसे चेयर के हेड हो गए, चेयर के फुटर हो गए, उसके बाद में चेयर के पार्ट हो गए, डोर के पार्ट हो गए, किचन इक्विपमेंट के पार्ट हो गए, या बहुत सारा जैसे टेबल हो गया, चेयर हो गया, और उसके इक्विपमेंट जैसे सोफा के पाए हो गए, सोफे के सोफे में यूज होने वाले प्रोडक्ट हो गए, तो बहुत सारा ये सारे प्रोडक्ट है। उसके बाद जब हम आगे बढ़ते हैं तो ई रिक्शा का पूरा का पूरा कंटेनर है, जो ई रिक्शा पहले हम लोग काफी IMPORT कराए हुए हैं और ई रिक्शा में एक 40 फीट कंटेनर में चौवन से पचपन पीसेस आते थे जिसमें बैटरी और टायर नहीं होता था। तो अभी क्या है, वो कोई भी आदमी खरीद सकता है, उसके लिए कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। तो अगर आप एक ई रिक्शा के डीलर हैं तो आपको जरूर वहां जाके देखना चाहिए। ब्रांड आप जो सा बनाओगे, जिस ब्रांड का स्टिकर लगाओगे वो ब्रांड बन जाएगा। फिलहाल वो चाइनीज है, उस पर कोई स्टिकरिंग नहीं मिलेगी आपको। शूज के तीन चार कंटेनर हैं। शूज के कंटेनर क्या है, कुछ तो चाइनीज ब्रांड है और कुछ नाइक, प्यूमा, रिबॉक, एडिडास सब कुछ लिखा हुआ है, बट उसकी जेन्युइनिटी की कोई गारंटी नहीं है। बल्कि हंड्रेड परसेंट मैं गारंटी दे रहा हूं वो जेन्युइन नहीं है, वो डुप्लीकेट है। तो एज ए कूड़ा आप खरीद सकते हैं, वो कम से कम तीन चार साल पुराना कंटेनर है। तो सबसे पहले तो कंटेनर की वैलिडिटी देखिए कि कब IMPORT किया गया था उसे, और जब IMPORT किया गया था, देखिए अगर जैसा भी कोई ब्रांडेड डिक्लेयर है तो उस वजह से कस्टम उसको क्लियरेंस नहीं देती है, वो क्लियरेंस क्लियर नहीं होता है गुड। तो उसके लिए जैसे कि आप बिड लगा के उस माल को खरीद सकते हैं, आपको किसी और चीज की जरूरत उसमें नहीं है, तो वो जनरली आप बिड लगाएं और माल खरीद सकते हैं, उसके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। और उसको आप एज ए ऑनलाइन ट्रेडर, आप ऑनलाइन जैसे अमेज़न और वगैरह पे वही सब माल बिकता है और आप उसको आसानी से बेच के डबल मार्जिन कमा सकते हैं या उससे भी ज्यादा, लेकिन आपको होल्डिंग पावर होना चाहिए और आपको उसके लिए होल्ड करना पड़ेगा। हो सकता है छह महीने में बिक जाए या टाइम लगे आपके लिए। उसके बाद इसमें है ऑटो पार्ट। अगर आप एक ऑटो पार्ट के डीलर हैं तो क्लच प्लेट का पूरा का पूरा कंटेनर लगा हुआ है, आप जाए विजिट करें, देखें और उस माल को अगर लगता है आपको, क्योंकि आपको कूड़े के भाव में मिलना है, वो कूड़े के भाव का मेरा मतलब ये है कि उसका एक जो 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 बहुत ही सस्ता प्राइस में आपको मिलेगा कि आपको शिपिंग का खर्चा, अगर एक कंटेनर को हम शिपिंग का खर्चा ही जोड़ ले, आज के टाइम में साढ़े तीन लाख रुपए चाइना से कंटेनर लाने में लगता है, तो इससे भी कम में अगर आपको सामान मिल रहा है तो जाहिर सी बात है कूड़े के दाम ही हुआ। तो बहुत से कंटेनर है जो इससे भी सस्ते में आपको मिल जाएंगे, दो लाख ढाई लाख से कंटेनर भी स्टार्ट हो जाता है। उसके बाद में वुडन डोर का कंटेनर है जिसको आप देख के आप माल ले सकते हैं। उसके बाद में टीवी, वीडियो गेम और बच्चों का गेम, बहुत सारे ऐसे कंटेनर है जो बच्चों के टॉय हैं, उसको आप कंसीडर कर सकते हैं। उसके बाद में गारमेंट्स है। गारमेंट्स क्या होता है कि गारमेंट्स के रोल आते हैं, वो जनरली चार पांच साल में उसका कुछ नहीं होता अगर वो पॉलिस्टर वगैरह है तो, और अगर कोई कॉटन वगैरह है तो वो वो आपको देखना पड़ेगा। अगर वो पांच साल से पुराना कंटेनर है तो उसको आपको बाई नहीं करना है। अगर आप वो बाई करते हैं अगर चार पांच साल पुराना कंटेनर, तो समझ लीजिए कि फिर आप पैसे गड्ढे में डाल रहे हैं, क्योंकि जैसे वो आप फाड़ेंगे वो फटेगा। लेकिन अगर पॉलिस्टर के साथ ऐसा नहीं है, वो उसकी ड्यूरेबिलिटी जो होती है वो बहुत ज्यादा होती है। तो आप अगर पॉलिस्टर हैं तो ले सकते हैं, या हंड्रेड परसेंट उसमें डिक्लेयर होता है कि ये क्या जो फैब्रिक है वो क्या है। तो और भी बहुत सारे प्रोडक्ट हैं, हम इसमें और भी प्रोडक्ट जो नए प्रोडक्ट है जो जनरल लोग खरीद सकता है। देखिए बहुत सारे प्रोडक्ट में क्या होता है कि बहुत सारा जब आप बिड लगाते हैं तो ये जो लिस्ट है उस लिस्ट में लिखा होता है कि इस चीज की रिक्वायरमेंट है। जैसा कि मैंने बताया, अगर आप रबड़ खरीद रहे हैं तो सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड से, आप टायर खरीद रहे हैं तो टायर के लिए भी सीपीवीसी से चाहिए परमिशन। उसके बाद में अगर आप ओल्ड क्लोथ खरीद रहे हैं, अगर आप ओल्ड क्लोथ खरीद रहे हैं तो ये कोऑपरेटिव सोसाइटी के अंडर आप खरीद सकते हैं, उसमें आपकी लिस्टिंग होनी चाहिए। उसके बाद में मल्टीमीडिया स्पीकर है, इसके लिए बीआईएस की जरूरत होती है, लेकिन जब आप जब आप ऑक्शन में खरीदेंगे तो आपको बीआईएस की रिक्वायरमेंट नहीं है और बीआईएस नहीं देना है, बस आपको बिड लगाना है और बिड लगा करके आप खरीद सकते हैं माल। अब आगे जब हम चलते हैं तो आगे में आगे क्या क्या है और जो प्रोडक्ट है वो वो हम देखते हैं जो आप जो नॉर्मल आदमी खरीद सकता है। तो इसमें बहुत सारे मशीन भी है, बहुत सारे इंजेक्शन मोल्डिंग मशीन है। अगर आप इंजेक्शन मोल्डिंग मशीन उसको कहते हैं कि जैसे इधर से प्लास्टिक दाना आप डालेंगे और एक फ्रेम होगा जिसको प्रेशर करके वो चीज बन जाएगा, जैसे चेयर बनेगा या प्लास्टिक का कोई टब हो गया या प्लास्टिक का कोई भी आर्टिकल जो इंजेक्शन मोल्डिंग मशीन के द्वारा ही बनता है, तो वो बहुत सारा मशीन है। अगर आप कोई नया मशीन खरीदते हैं तो आपको उस मशीन की कॉस्ट भी देनी है प्लस भाड़ा देना है, जो आज के टाइम में तीन से साढ़े तीन लाख रुपए नॉर्मली हर कंट्री हर कंट्री से चल रहा है। तो ये सबसे पहले आप भाड़ा से भी बचेंगे और आपको CUSTOMDUTY ये सब झमेले में नहीं पड़ना है। जितना बिडिंग होगा, जिस अमाउंट पे आप बिड लगाओगे उसमें प्लस जीएसटी करके देना है और एमएसटी आपको सजेस्ट करेगा कि कितना कहां कहां के लिए डीडी बनेगा। कस्टम ऑफ कमिश्नर के नाम पे डीडी बन जाएगा जो CUSTOMDUTY होगा, और उसका जो बचा हुआ होगा एमएसटीसी का कमीशन चला जाएगा। और मतलब जैसे डीडी वगैरह बनेगा, अगर आप हमारे साथ जुड़ेंगे हम डीडी की कॉपी आपको प्रोवाइड कराएंगे कि ऐसे करना है, तो आपको काफी सहूलियत मिलेगी। और हमसे जुड़ने के लिए कोई आपको खास चार्जेस नहीं है, ओनली फाइव थाउजेंड आपको पे करने हैं, जिसमें हम IMPORT EXPORT प्लस ऑक्शन से रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन ऑन टाइम प्रोवाइड कराएंगे। और उसमें आपको हम ये भी गाइड करेंगे कि हाँ आपको इस प्रोडक्ट में मतलब कैसे बिड लगाना है और इसमें एक फायदा है नहीं है, वो भी आपको जितना हो सके हम गाइड करेंगे, क्योंकि हमारे थ्रू बहुत से लोगों ने हर बिडिंग में कम से कम पांच दस कंटेनर अभी ले रहे हैं। आने वाले टाइम में ये और बढ़ेंगे, जैसे हम जिस हिसाब से हमारे पास लोग जुड़ रहे हैं उनका बहुत बहुत धन्यवाद और उनको हम हर बार गाइड करते रहेंगे। तो ठीक आपके लिए भी है कि अगर आप हमसे जुड़ते हैं तो इसमें बहुत सारा पैकेजिंग मटेरियल भी है, जो कार ग्लास के शीशे पे जो फिल्म लगता है वो फिल्म है, या और भी प्लास्टिक जो पैकिंग में यूज होता है, या और भी तो ऐसे बहुत सारे प्रोडक्ट हैं।
उसके बाद हम आगे चलते हैं तो आगे और क्या है जो जिसको हमें ध्यान देना चाहिए। और एक कंटेनर है जो एक कंटेनर आज से चार साल पहले आया हुआ है, उसमें क्या क्या है, लेडीज शूज है, लेडीज हैंडबैग है। उसके बाद में आप अगर देखें तो ये, ये है स्पाइडर मेटल लॉक है। अगर इसको हम जैसे कि इलेक्ट्रिक केटल है, इलेक्ट्रिक केटल के लिए ना बीआईएस की रिक्वायरमेंट होती है, लेकिन अगर आप, मैंने जैसा कि बताया कि अगर आप ऑक्शन में ले रहे हैं तो आपको रिक्वायरमेंट नहीं है। और उसके बाद में एक आइटम और है इसमें जिसमें ये टैग फॉर क्लोथ ड्राई, ये ड्राई आइस मशीन है जो, जो बर्फ को ड्राई रखता है, तो उसमें भी बीआईएस की रिक्वायरमेंट होती है, लेकिन अगर आप ऑक्शन में ले रहे हैं तो आपको बीआईएस नहीं देना है। उसके बाद में glass wooden rolls, glass wooden rolls का क्या होता है, वुड टाइप का होगा और जो ग्लास के ऊपर लगता है, तो उसके भी पूरा कंटेनर है, वो भी आप ले सकते हैं। और इसमें बहुत सारे कंटेनर है जिसको आप लेके प्रॉफिटेबल बिजनेस कर सकते हैं। तो आप अगर हमारे साथ जुड़ते हैं, बहुत सारे मिसलेनियस कंटेनर है जो चाइना से आते हैं कि क्या होता है कि कंटेनर किसी एक का नहीं होता, उसमें दस लोगों का माल होता है और वो रह गया, तो अगर वो आप खरीदते हैं प्रोडक्ट, उसका डिटेल मिलेगा आपको, तो उसमें बहुत सारा प्रोडक्ट जो है प्रॉफिटेबल है, उसको आप खरीद के बहुत सारा प्रॉफिटेबल। अब इसमें कुछ लोग आपको कहेंगे कि नहीं जी ऑक्शन में तो ये होता है होता नहीं। एक आपने कहावत सुनी होगी, अंगूर खट्टे होते हैं, तो अंगूर खट्टे होते हैं उन्हीं के लिए है कि जो ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं और वो मोटा पैसा बना रहे हैं, मोटा मार्जिन बना रहे हैं ऑक्शन के थ्रू, और वो चाहते हैं कि तीसरा लोग ना आए, क्योंकि जितना लोग आएगा कंपटीशन उतना बढ़ना है। तो जितने भी लोग जुड़ रहे हैं, चाहे मेरे थ्रू या किसी के थ्रू, तो जाहिर सी बात है कंपटीशन उतना बढ़ रहा है। पहले ये हिडन एक बिजनेस था कि आपने, आप कब ऑक्शन लगता था, कब माल किसको अलॉट हो गया आपको पता तक नहीं चलता था, लेकिन अब ऐसा नहीं है, जब से ये ऑनलाइन हुआ है फिर भी आपको थोड़ा बहुत ध्यान देना पड़ता है, फिर भी आपको मतलब पहुंच थोड़ी बहुत होनी चाहिए। अगर कुछ ऐसा आइटम है जो आपको बहुत ही सस्ता मिल रहा है तो उसमें आपको चाहिए। और उसके बाद में रिक्लेम रबड़ जितने भी हैं, जितना जो भी टायर मैन्युफैक्चरर है वो रिक्लेम रबड़ ले सकते हैं, लेकिन उसके लिए सीपीवीसी का लाइसेंस मैंडेटरी है, तो जिनके पास होगा सिर्फ वही ले सकते हैं। जैसा कि मैंने बताया इंजेक्शन मोल्डिंग मशीन बहुत है, उसके बाद नए टायर का भी कंटेनर है, पुराने टायर का है, ट्यूब का कंटेनर ऑलरेडी पड़ा हुआ है, एम्ब्रॉयडरी मशीन, अगर आप एम्ब्रॉयडरी मशीन में डील करते हैं तो एम्ब्रॉयडरी मशीन भी अभी ऑक्शन में पड़ा हुआ है जिसको आप ले सकते हैं। पूरा का पूरा 40 फीट का कंटेनर है तो आप उसको भी ले सकते हैं। अगर आप प्लाईवुड के डीलर हैं तो आपको प्लाईवुड भी मिल जाएगा, और ये ज्यादा पुराना नहीं, अभी पिछले साल का कंटेनर आया हुआ है, तो इसको काफी प्रॉफिटेबल बिजनेस होगा। अगर आप प्लाईवुड में हैं तो आप प्लाईवुड का कंटेनर ले सकते हैं। और आजकल तो ऐसा है हर ऑफिस वगैरह में ज्यादातर प्लाईवुड यूज हो रहा है, तो प्लाईवुड का डिमांड है, और, और ये, ये चाइना से IMPORT किया गया है। अच्छी क्वालिटी का भी होता है, खराब क्वालिटी का भी होता है। तो जब आप विजिट करेंगे और प्रोडक्ट को देखेंगे तब आपको एक्चुअली चीजों को समझ में आएगा।
उसके बाद में कुकर का है। कुकर का जैसे मैंने पिछली बार भी वीडियो दिखाया था, कुकर के प्रोडक्ट है, इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रिकल जो बहुत सारे जो आजकल इलेक्ट्रिकल चिमनी लगते हैं, इलेक्ट्रिकल चिमनी का कंटेनर ऑलरेडी पड़ा हुआ है, उसको भी आप कंसीडर कर सकते हैं, काफी सस्ते में आपको मिल जाएगा और बहुत ही ज्यादा कोई महंगा नहीं होगा। जितने में आप, आपका जितना CUSTOMDUTY और जितना भाड़ा है उतने में आपको कंटेनर मिल जाएगा। सोचिए कि आपने किसी प्रोडक्ट का पूरा पेमेंट ही नहीं किया और वो पेमेंट आपको मिल जाएगा, थोड़ा सा पुराना होगा, 2019 का मॉडल है तो 2019 डेढ़ साल में उसका कुछ भी खराब नहीं होता, लोहा होता है, लोहा का कुछ खराब होना नहीं है। थोड़ा बहुत हो सकता है कि अगर कुछ फर्क पड़ जाए उसमें। उसके बाद में जिप्सम टाइल है, जिप्सम टाइल जो हम लोग के ऑफिसों में यूज हुआ है, जो इसका बहुत ही ज्यादा डिमांड है। जिप्सम टाइल का इसलिए डिमांड है कि आजकल हर ऑफिस, घर में, हर जगह लोग क्या कर रहा है, फॉल सीलिंग करा रहा है, तो उसके भी पूरे कंटेनर है और वो बिल्कुल ही अच्छे क्वालिटी कंडीशन में है, जैसा कि मैं देख के विजिट करके भी आया हूं। उसके बाद में बहुत सारा हाउस होल्ड का कंटेनर है, उस कंटेनर को भी आप खरीद सकते हैं अगर आपको लगता है कि हाँ उसमें कुछ है। आप पहले विजिट कीजिए, विजिट करके प्रोडक्ट देखिए और देख करके आप उस मशीन को खरीद सकते हैं। मेस जाली, मेस जाली क्या होता है कि जो छत में जैसे सीलिंग वगैरह बना रहे हैं उसमें जो जाली यूज होता है जिसके ऊपर फॉल सीलिंग बनाया जाता है, वो जाली भी है, उसको भी आप कंसीडर कर सकते हैं, उसको भी आप खरीद सकते हैं। लेमिनेट फ्लोरिंग, जो, जो भी लोग लेमिनेट फ्लोरिंग में डील करते हैं वो लोग लेमिनेट फ्लोरिंग का कंटेनर ले सकते हैं और ये लेमिनेट फ्लोरिंग भी 2019 का आया हुआ है, तो ये प्रोडक्ट भी बहुत अच्छा होगा। अगर आप चाहें, अगर आप इसमें डील करते हैं तो इसको कंसीडर कर सकते हैं, आप इसको खरीद सकते हैं। उसके बाद में एचपी का प्रिंटर है। एचपी का जो प्रिंटर है एक्चुअली देखिए जो ब्रांडेड है, ब्रांड से एनओसी चाहिए होता है, लेकिन अगर आप ऑक्शन में ले रहे हैं तो आपको कोई एनओसी की रिक्वायरमेंट नहीं है, आप ऑक्शन में इस माल को खरीद सकते हैं। उसके बाद जब हम आगे बढ़ते हैं तो आगे उसके बाद में ट्रॉली है। ट्रॉली क्या होता था कि लोग IMPORT करते थे कि तीन सेट का ट्रॉली होता था, जिसमें एक, एक छोटा सा ट्रॉली, एक बड़ा सा, एक बड़ा सा, तीन सेट का 18-20 डॉलर का आता था। अभी इस पे किस वजह से कंटेनर रुका हुआ है, 2016 का ही है, जब बहुत से लोग IMPORT कर रहे थे, और क्यों रह गया होगा तो कोई डिस्प्यूट होगा बायर और सप्लायर के बीच में, या पेमेंट नहीं किया होगा, उसके कारण डिले हो गया, उसके बाद इन्होंने छोड़ दिया होगा। तो इस पे वैसे कोई रिक्वायरमेंट नहीं है कोई एडिशनल पेपर का, तो आप जनरली ले सकते हैं और आप जनरली इसको बाय कर सकते हैं ट्रॉली को। उसके बाद मार्बल टाइल का तो बहुत ही कंटेनर है, आप चाहें तो वो भी खरीद सकते हैं। और मार्बल टाइल और बहुत सारे जो मार्बल के सिल्लियां हैं, अगर ये ऑक्शन में रुका हुआ तो इसके पीछे क्या कारण है? इसके पीछे एक ही कारण है कि इसको एक मिनिमम IMPORT प्राइस पे डिक्लेयर किया गया है। लोग क्या करते हैं कि इसको सस्ते में IMPORT कर लेते हैं, तो उसके बाद क्या होता है, इसके ऊपर पेनल्टी लग जाती है। अगर आप जैसे 200 डॉलर इसका फिक्स है कि 200 डॉलर पर मैट्रिक टन होना चाहिए और आप उसको 100 डॉलर में ले आए तो आपको 200 डॉलर पर ड्यूटी नहीं बल्कि 100 डॉलर आपके ऊपर पेनल्टी लगाया जाएगा। तो इस चक्कर में बहुत सारे कंटेनर जो रह जाते हैं जिनको रूल रेगुलेशन का पता नहीं होता है। तो इस वजह से मैं लोगों को गाइड करता हूं और फोकस करता हूं कि लोगों, लोग पहले समझे रूल और रेगुलेशन क्या है, उसके बाद उसको IMPORT करें। उसके बाद जब हम आगे बढ़ते हैं तो आगे देखिए कुछ और आइटम है, हॉट एयर इलेक्ट्रिकल। अभी देखिए इसमें भी क्या होता है कि जैसे आप देखते हैं ना, जो, जो गर्म हवा निकलता है कहीं साफ सफाई के लिए यूज होता है या कोई इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट में यूज किया जाता है उसको, वो भी पूरा कंटेनर है, उसको भी आप कंसीडर कर सकते हैं। ट्वेंटी फीट का कंटेनर है पूरा है उसमें। उसके बाद में मेटल स्क्रैप फॉर रिसाइकलिंग है। मेटल स्क्रैप में क्या है, उनतीस टन के करीब है। अब मेटल स्क्रैप में आप सोचिए कि क्या खराब हो सकता है, वो तो ऑलरेडी स्क्रैप है तो स्क्रैप में ही मिलेगा आपको, लेकिन वो है एसपीसी, वो उसमें चाहिए स्टेट पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड का आपको एनओसी चाहिए, वो आप नॉर्मली खरीद सकते हैं उसको। उसके बाद में बहुत सारा गिफ्ट का कंटेनर भी है एक दो, उस गिफ्ट के कंटेनर को भी आप खरीद सकते हैं। उसके बाद में टॉय का कंटेनर, जैसे कि bat ball badminton sports toy sports के कंटेनर है, उसको खरीद सकते हैं। जैसे गिफ्ट में क्या है, स्टैचू वगैरह है, पूरा का पूरा कंटेनर है गिफ्टेड आइटम, उसको आप खरीद सकते हैं अगर आप अमेज़न के सेलर हैं या फ्लिपकार्ट के सेलर हैं तो यहां पे आपका कोई वैलिडिटी चेक करने वाला नहीं है और आप बहुत अच्छा पैसा बना सकते हैं यहां से। और, और आगे हम चले तो आगे चले तो इसमें जूट का भी, जूट का पूरा पूरा जूट का कंटेनर है, जूट बैग का, आप उसको भी खरीद सकते हैं। उसको कहीं से आपको कोई रिक्वायरमेंट नहीं है कोई भी आ, कुछ भी रजिस्ट्रेशन का। हालांकि अगर आप IMPORT करते हैं जूट बैग तो उस पे जूट कमेटी से या जूट बोर्ड से आपको एक रजिस्ट्रेशन कराना होता है, लेकिन अभी ऐसा कुछ भी नहीं है अगर आप ऑक्शन में लेते हैं तो। उसके बाद में चाइनीज ही कंटेनर है, उसमें लेडीज आइटम है बहुत सारा, आप उसको खरीद सकते हैं अगर आप डीलर हैं तो। उसके बाद में अगर हम आगे चलते हैं, आगे चलते हैं तो आगे जो है, आगे आगे उसके बाद स्टॉक लॉट पेपर है। अगर आप पेपर का काम करते हैं, कार्डबोर्ड वाला पेपर और बहुत सारे पेपर के कंटेनर हैं, वो आप ले सकते हैं। उसके बाद में अब आइए, अब एक ड्राई डेट का चार कंटेनर, इस बार ड्राई डेट का चार कंटेनर है। अगर इस चारों कंटेनर को अगर हम वेट में कैलकुलेट करें तो अप्रोक्स एक सौ बीस, अस्सी, अप्रॉक्स 105 टन या 110 टन के करीब है माल। अब आप सोचिए कि ड्राई डेट में आप ड्राई डेट अगर लेके आ रहे हैं अभी तो ड्राई डेट कितने में बिक रहा है? 115 116 में आपको बहुत ही सस्ते में ये ड्राई डेट के कंटेनर मिल जाएंगे। क्योंकि ड्राई डेट में क्या है कि ड्राई डेट क्यों फंसे थे, मैं आपको इसका कहानी भी बता देता हूं कि ड्राई डेट लोग दुबई से IMPORT कर रहे थे भाया, मतलब आता तो पाकिस्तान से है, तो पहले बाघा बाघा बॉर्डर के थ्रू या वहां के थ्रू अमृतसर के थ्रू IMPORT होता था। लेकिन जब से भारत और पाकिस्तान के बीच में तनाव हुआ उसके बाद से क्या हुआ कि सारा माल दुबई के थ्रू इंडिया आना शुरू हो गया, और दुबई के थ्रू जब इंडिया आना शुरू हो गया तो लोग उस पर CUSTOMDUTY की चोरी करने लग गए। जहां एक कंटेनर पे 200 परसेंट ड्यूटी बनती थी तो लोग दुबई का डिक्लेयर करके उस पर 10 परसेंट मात्र CUSTOMDUTY देते थे। तो इस वजह से क्या हुआ कि जब बाद में ये राज खुला तो जो लोग IMPORT लेके आ रहे थे उनको जब अगर ये छुड़ाते तो उनको पीछे के कंटेनरों पे भी पेनल्टी देना होता। जैसे बहुत सारे इंपोर्टर हैं टीकेडी में जिनके ऊपर पांच पांच और दस दस करोड़ का डिमांड निकला है, जो CUSTOMDUTY की चोरी किया जिन्होंने, तो अब वो लोग जानबूझ के कंटेनर को छोड़ चुके हैं। छोड़ने का कारण यही है। और उसके बाद अब ये ऑक्शन में आया है तो आप इसको ऑक्शन में खरीद सकते हैं, इसमें आपके ऊपर कोई आ, कोई लाइबिलिटी नहीं है, जो प्राइस लगता है उस प्राइस में लगा के आप खरीद सकते हैं। उसके बाद भी आपको फसाई वगैरह की क्लियरेंस इस पे चाहिए होगी क्योंकि ये ईटेबल प्रोडक्ट है। उसके बाद में पीवीसी रोल है, पीवीसी रोल के लिए आपको कोई क्लियरेंस नहीं चाहिए, आप खरीद सकते हैं। एल्युमिनियम सीट है, कोटिंग एल्युमिनियम सीट जो कंपोजिट पैनल होता है वो कंपोजिट पैनल है जो घरों के बाहर या घरों के अंदर लगता है, वो आप खरीद सकते हैं, उसके लिए कोई और रिक्वायरमेंट नहीं है, उसको आप कंसीडर कर सकते हैं। और उसके बाद अब हो गया, और जो है क्लच प्लेट का एक और कंटेनर है, दो कंटेनर क्लच प्लेट का है और उसको आप खरीद सकते हैं। उसके बाद में और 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 कारपेट, अगर आप कारपेट में डील करते हैं तो कारपेट का भी कंटेनर है, कारपेट का कंटेनर ऑलरेडी ऑक्शन में लगा हुआ है, आप कारपेट का कंटेनर खरीद सकते हैं। या आप जैसे कि ये पीवीसी पैनल का काम करते हैं तो आप पीवीसी पैनल के कंटेनर भी खरीद सकते हैं, पीवीसी का पैनल भी ऑलरेडी ऑक्शन में है। यदि आप फ्लोरिंग का काम करते हैं, जो वुडन फ्लोरिंग का काम होता है, तो वुडन फ्लोरिंग का कंटेनर भी है ऑक्शन में, आप वुडन फ्लोरिंग का ऑक्शन, वुडन फ्लोरिंग का कंटेनर भी आप ऑक्शन में खरीद सकते हैं। अब उसके बाद में स्क्रैप के कई सारे कंटेनर हैं, तो ये सारे कंटेनर हो गया। अब टोटल एक सौ बासठ कंटेनर है, आप चाहें तो विजिट कर सकते हैं। अगर आपको अगर कुछ नॉलेज नहीं है तो आ, हमारा लड़का होगा जो गेट पास बना के आपको अंदर ले जाएगा और माल दिखाएगा। तो अगर आप चाहते हैं कि ऑक्शन में माल खरीदना तो आप हमारे साथ जुड़िए, हम आपका रजिस्ट्रेशन वगैरह ईच एंड एवरीथिंग कराएंगे। और उसके बाद जब भी ऑक्शन, जैसे अभी तो यहां का ऑक्शन है, कई बार एयरपोर्ट का ऑक्शन होता है, वहां पे क्या होता है बहुत अच्छे सामान आपको मिल जाते हैं, तो वहां से भी हम आपको प्रोडक्ट दिलाएंगे।
और रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस बहुत सिंपल है, डिस्क्रिप्शन में फोन नंबर और ईमेल आईडी दिया हुआ है, उस पर आप कॉल करके डिटेल ले सकते हैं और हम आपका एक दिन के अंदर में रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर देंगे। और आप अगले दिन आप चाहो तो माल का बिडिंग लगा सकते हो या अगले दिन विजिट करके माल खरीदना। कभी भी गुड्स देखे बिना आप बिड नहीं लगाइए लगाएंगे, क्योंकि गुड्स को आप देखेंगे, एग्जाम करेंगे, उसके बाद ही आप बिड लगाएंगे। अगर उससे पहले आप बिड लगाते हैं और आपसे गलती से ज्यादा बिड लग गया तो सोच लीजिए कि वो प्रोडक्ट अगर आप नहीं लेते हैं तो जो आपका रजिस्ट्रेशन अमाउंट है वो होल्ड हो जाएगा और वो छह महीने तक के लिए आप दूसरे कोई बिड नहीं लगा पाएंगे। तो जुड़े रहिए मेरे साथ और इस तरह के इंफॉर्मेशन, EXPORT, IMPORT और ऑक्शन से रिलेटेड इंफॉर्मेशन के लिए मैं आपको गाइड करता रहूंगा टाइम टू टाइम। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।